हेलो स्टूडेंट्स, एक बार फिर आपका स्वागत है आपके यूट्यूब चैनल IndiaOldDays में। इस वीडियो में हम प्राचीन भारतीय इतिहास के स्रोतों के बारे में पढ़ेंगे। तो इतिहास क्या होता है, इसकी क्या परिभाषा है, इन सब के बारे में हमने पहले वाले वीडियो में पढ़ा है। इस वीडियो में हम प्राचीन भारतीय इतिहास के स्रोतों के बारे में पढ़ेंगे। तो भारतीय इतिहास को जानने के लिए हमारे पास ऐसे साधन उपलब्ध हैं जिनके अध्ययन एवं सर्वेक्षण से हमें भारत की प्राचीनता के इतिहास के बारे में पता चलता है। इन साधनों के अध्ययन के बिना अतीत और वर्तमान भारत के बारे में जानना संभव नहीं है। प्राचीन भारत के इतिहास की जानकारी के साधनों को तीन भागों में बांटा जा सकता है और वो तीन भाग कौन-कौन से हैं? साहित्यिक साधन, पुरातात्विक साधन और विदेशी यात्रियों का वृत्तांत। तो यहाँ पर हम सबसे पहले देखते हैं साहित्यिक स्रोत। साहित्यिक स्रोत है, ये दो भागों में बांटा गया है, धार्मिक साहित्य और लौकिक साहित्य। धार्मिक साहित्य इसको भी दो भागों में बांटा गया है, वो कौन-कौन से दो भाग? ब्राह्मण साहित्य और ब्राह्मणेतर साहित्य। अब देखिएगा धार्मिक साहित्य क्या है, तो धार्मिक साहित्य है ये धर्म पर आधारित होता है। एग्जाम्पल के तौर पे हम देख सकते हैं वैदिक धर्म ग्रंथ, जैन धर्म ग्रंथ और बौद्ध धर्म ग्रंथ। तो सबसे पहले हम पढ़ते हैं धार्मिक साहित्य। अब देखिएगा धार्मिक साहित्य इसको भी दो भागों में बांटा गया है। धार्मिक साहित्य को भी दो भागों में बांटा गया, वो दो भाग कौन-कौन से हैं? वैदिक धर्म ग्रंथ या फिर ब्राह्मण साहित्य। अब ब्राह्मण साहित्य है, इसमें वेद, ब्राह्मण ग्रंथ, आरण्यक, उपनिषद, वेदांग, सूत्र, महाकाव्य, स्मृति ग्रंथ, पुराण, रामायण, महाभारत आदि आते हैं। और दूसरा आपका है ब्राह्मणेतर साहित्य। तो धार्मिक साहित्य है, इसमें दो भाग कौन-कौन से? ब्राह्मण साहित्य और ब्राह्मणेतर साहित्य। ब्राह्मण साहित्य को वैदिक धर्म ग्रंथ भी कहा गया है। अब यहाँ पर अपन पढ़ेंगे ब्राह्मणेतर साहित्य। ब्राह्मणेतर ग्रंथों में बौद्ध तथा जैन साहित्य का उल्लेख किया जा सकता है। ब्राह्मणेतर साहित्य के अंतर्गत सर्वाधिक प्राचीन ग्रंथ त्रिपिटक हैं। सर्वाधिक प्राचीन बौद्ध ग्रंथ भी त्रिपिटक ही हैं। इसी प्रकार जैन साहित्य आगम कहलाता है, ठीक है ना। और जो, अ, बौद्ध धर्म ग्रंथ हैं उनके बारे में हमने पहले जो बौद्ध धर्म से संबंधित वीडियो है उनमें पढ़ाया हुआ है, वहाँ पे आप अच्छे से डिटेल से वहाँ पे देखिएगा। तो बौद्ध धर्म ग्रंथ और जैन साहित्य है, इनसे प्राचीन भारतीय इतिहास की जानकारी हमें उपलब्ध होती है।
अब देखिएगा लौकिक साहित्य। तो हमने जो प्राचीन भारतीय इतिहास है उसके स्रोतों को दो भागों में बांटा था। कौन कौन से थे? धार्मिक साहित्य और लौकिक साहित्य। धार्मिक साहित्य को फिर से दो भागों में बांटा गया है, ब्राह्मण साहित्य और ब्राह्मणेतर साहित्य। और फिर आता है लौकिक साहित्य। तो लौकिक साहित्य के बारे में पढ़े। लौकिक साहित्य के अंतर्गत प्रमुख ऐतिहासिक स्रोत कौटिल्यकृत अर्थशास्त्र आता है। अब देखिएगा लौकिक साहित्य होता है क्या है, मैं यहाँ पे आपको बताऊंगी लौकिक साहित्य के बारे में। तो लौकिक साहित्य वह है जिसका संबंध धर्म से नहीं हो। लौकिक साहित्य यह किसी की यात्रा वृत्तांत पर आधारित हो सकता है, ये किसी व्यक्ति विशेष पर, क्षेत्र विशेष पर आधारित हो सकता है, या फिर कोई उपन्यास या कहानी भी हो सकता है। और इनमें जो सबसे प्रमुख है वो मैं पहले ही बता चुकी हूँ, वो लौकिक साहित्य हमारा है कौटिल्यकृत अर्थशास्त्र। कौटिल्यकृत अर्थशास्त्र है, इसे भारत का प्रथम राजनीतिक ग्रंथ स्वीकार किया जाता है। यह मौर्य युगीन इतिहास जानने का प्रमुख स्रोत है। विशाखा दत्त द्वारा रचित मुद्रा राक्षस, सोमदेव कृत कथासरित सागर, क्षेमेंद्र कृत वृहत कथा मंजरी मौर्यकालीन घटनाओं की जानकारी के महत्वपूर्ण स्रोत हैं। कई बार परीक्षा में पूछा जाता है कि जैसे कौटिल्यकृत अर्थशास्त्र कौन से काल का है, या फिर कौटिल्य का जो ग्रंथ है उसका क्या नाम है, या अर्थशास्त्र किसके द्वारा लिखा गया है। ऐसे ही मुद्रा राक्षस के बारे में, कथासरित सागर के बारे में, क्षेमेंद्र के बारे में, किसी के बारे में कैसा भी क्वेश्चन आ सकता है एक दो नंबर का, तो आपको यहाँ पे अच्छे से पढ़ना है इसको। दक्षिण भारत का प्रारंभिक इतिहास संगम साहित्य से ज्ञात होता है। पतंजलि कृत महाभाष्य और कालिदास कृत मालविकाग्निमित्रम शुंगकालीन इतिहास के स्रोत हैं। शूद्रक का मृच्छकटिकम तत्कालीन समाज का चित्रण प्रस्तुत करता है। कल्हणकृत राजतरंगिणी में ऐतिहासिक घटनाओं को क्रमबद्ध ढंग से प्रस्तुत किया गया है। राजशेखर कृत प्रबंध कोश हमें गुजरात के चालुक्यों के इतिहास की जानकारी प्रदान करता है। गार्गी संहिता से भारत पर हुए यवन आक्रमण की जानकारी मिलती है। अब देखिएगा ऐतिहासिक जीवनियाँ। तो ऐतिहासिक जीवनियों के बारे में कौन कौन फेमस है, कौन कौन प्रसिद्ध है, उनके बारे में देखिएगा। अश्वघोषकृत बुद्धचरित, बाण भट्टकृत हर्षचरित, वाक्पति का गौडवहो, विलहण कृत विक्रमांक देवचरित, पद्मगुप्त नवसाहसांक चरित, हेमचंद्र कृत कुमार पाल चरित, जैनक कृत पृथ्वीराज विजय इतिहास जानने के महत्वपूर्ण स्रोत हैं। इसी प्रकार कालिदास द्वारा रचित रचनाएँ अभिज्ञान शाकुंतलम, विक्रमोर्वशीयम, मालविकाग्निमित्रम, मेघदूत, रघुवंश, ऋतु संहार और कुमार संभवम। अब देखिएगा, ये यहाँ पर जो कालिदास की रचनाएँ हैं ये अलग-अलग तरह की थी, जैसे नाटक, महाकाव्य और खंडकाव्य में विभक्त थी, वो हम यहाँ पे देखेंगे, ये इम्पोर्टेंट टॉपिक है। तो कालिदास जी द्वारा रचित तीन नाटक कौन से हैं? अभिज्ञान शाकुंतलम, विक्रमोर्वशीयम, मालविकाग्निमित्रम। और दो महाकाव्य कौन से हैं? रघुवंशम और कुमार संभवम। और कालिदास जी द्वारा रचित दो खंडकाव्य कौन से हैं? मेघदूत और ऋतु संहार। इसी प्रकार पुरातात्विक स्रोतों के बारे में हम यहाँ पर पढ़ेंगे। तो पुरातात्विक स्रोत हैं, ये प्राचीन भारतीय इतिहास को जानने के लिए सर्वाधिक प्रमाणिक स्रोत हैं। भारत में पुरातत्व संबंधी कार्य का आरंभ यूरोपियों ने किया था। पुरातत्व के क्षेत्र में अपने अमूल्य योगदान के लिए अलेक्जेंडर कनिंघम को भारतीय पुरातत्व का जनक कहा जाता है। तो यहाँ पे प्रश्न बन रहा है कि भारतीय पुरातत्व का जनक किसे कहा जाता है? भारतीय पुरातत्व का जनक अलेक्जेंडर कनिंघम को कहा जाता है। पुरातात्विक स्रोतों में कौन-कौन से स्रोत आते हैं देखिएगा। अभिलेख, स्मारक, सिक्के, मुहर, चित्रकला, मूर्तिकला, भग्नावशेष, उत्खनन में प्राप्त अन्य सामग्री। ठीक है, अब इन सब के बारे में हम अलग से वीडियो बनाएंगे, उसमें आप पढ़िएगा अच्छे से। यहाँ पे हम ओनली आपको छोटे छोटा सा संक्षिप्त सा परिचय दे दे रहे हैं यहाँ पर। तो अभिलेख, अभिलेख किसे कहते हैं? तो देखिएगा, प्राचीन काल में जो भी राजा थे वो अपनी बात प्रजा तक पहुंचाते थे और इसके लिए वो किसी भी पत्थर या फिर किसी भी धातु पर अपने उपदेश लिखते थे, लिखवाते थे और यही क्या होते थे, अभिलेख कहलाते थे। जैसे कि सम्राट अशोक के अभिलेख। ठीक है ना, एक इम्पोर्टेंट चैप्टर है जिसके बारे में अगले वाले वीडियो में हम पढ़ेंगे। इसी प्रकार से स्मारक, तो स्मारक क्या है? तो प्राचीन काल में जो भवन, इमारत वगैरह जो भी बनते थे, स्मारकों द्वारा उनकी वास्तुकला के बारे में पता चलता है। और सिक्के, तो जो राजा थे वो किस प्रकार के सिक्के काम में लेते थे, चांदी के, सोने के, तांबा के, पीतल के। इससे क्या उस टाइम के जो राजा लोग थे उनकी अमीरी गरीबी का भी पता चल जाता था। मुहरें होती थी, चित्रकला होती थी, मूर्तिकला होती थी। इनसे क्या है कि उस समय क्या क्या चीज़ें थी, क्या क्या कौन कौन से पशु पक्षी थे, इन सब के बारे में मूर्तियों और चित्रों से पता चल जाता है। इसी प्रकार उत्खनन में प्राप्त अन्य सामग्री, तो जब भी किसी चीज़, किसी भी टॉपिक की कोई भी रिसर्च होती है तो उत्खनन किया जाता है, उसमें जो भी सामग्री होती है उसके द्वारा हम इतिहास के बारे में पता चला लगा सकते हैं। इसी प्रकार से भग्नावशेष भी होते हैं, तो भग्नावशेष में क्या आता है, टूटे हुए बर्तन, उनसे भी हम प्राचीन कालीन भारतीय इतिहास की जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। अब देखिएगा विदेशी यात्रियों का यात्रा वृत्तांत। तो प्राचीन काल से ही हमारे देश में हमारे देश में विदेशी यात्री भ्रमण करने आते रहे हैं। अतः उन्होंने यहाँ पर जो भी देखा, सुना, समझा, उनको जो भी कुछ यहाँ पर नया लगा, जो उनके क्षेत्र में नहीं है या फिर उनके जैसा है, इन सब के बारे में उन्होंने लिपिबद्ध लिखा, जिसको आज हम पढ़ते हैं और इतिहास के बारे में पता लगाते हैं। तो ये भी हमने अलग से वीडियो आगे, हम लोग आगे इसके बारे में भी वीडियो बनाएंगे, उसके बारे में आप देखिएगा। यहाँ पर थोड़े जो भी महत्वपूर्ण यात्री उनके नाम आपको बताऊंगी। तो यात्रियों में यूनानी, चीनी, अरबी, इतालवी, अफ्रीकी, फारसी, रूसी, पुर्तगाली, फ्रांसीसी सभी यात्री भारत में आए थे। इनमें भी महत्वपूर्ण कौन कौन से थे, जैसे मेगस्थनीज है, पेरिप्लस है, Ptolemy, Pliny, Strabo, Fahien, Hiuen Tsang, I Tsing, Al Masudi, Al Biruni, Cha U Jukua, Marco Polo, Ibn Battuta, Niccolo Conti, Abdul Razzaq आदि। ठीक है, इन सब के बारे में हमने डिटेल से आगे के वीडियो में बताया, वहाँ पे आप देखिएगा। तो आज इस वीडियो में हमने प्राचीन कालीन भारतीय इतिहास के स्रोतों के बारे में पढ़ा है, उनके स्रोतों के विभाजन के बारे में हमने पढ़ा है और जैसे साहित्यिक स्रोत है, पुरातात्विक स्रोत है, विदेशी यात्रियों का यात्रा वृत्तांत है, इनके बारे में डिटेल से आगे पढ़ेंगे। तो नए नए वीडियोज प्राप्त करने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारे WhatsApp पे बने ब्रॉडकास्ट चैनल से जुड़े ताकि आपको इतिहास से संबंधित और भी नई नई जानकारी मिल सके। धन्यवाद।